रात अंधेरी है, सुभा का सूरज आएगा, तू उमीद तो रख, तू दारों की तरह चमकेगा, ना ठक कर बैठ मुसाफिर, तू काम करते जा, तू दुनिया में च्छा जाएगा नमस्कार मैर प्रिया तायल, आपका स्वागत है हमारे खास कारेक्रम, खबर उमीदो वाली में इस कारेक्रम में हम बात करते हैं, दुनिया से हट कर, कुछ नया करने वाले लोगों की, जिनके कामों की कहानी आपने कुछ कर गुजरने का जस्पा और हिम्मत भर देती है एक और ऐसी ही कहानी लेकर हाजर हैं आप सब के पीछ में, कुरोना के दुरान कई लोगों का बिजनस बंद हो गया, कई लोगों की नौकरी छूट गई, तो कई लोगों की धंदे तभा हो गए हालात ये हो गई कि लोगों को दोवक्त की रोटी के लिए भी संगर्श करना पड़ा लेकिन इस मुसीबत में भी कुछ ऐसे लोगों प्रे जिन्होंने ठक कर हार नहीं मानी और चुनोतियों को स्वीकाय किया और आपता को अफसर में वज़र दिया ऐसा ही कुछ हुआ है एमदाबाद के रहने वाले जेतन पतेल के साथ एमदाबाद की जेतन इंटियर डिजाइनर थे और उनका काम एमदाबाद में अच्छा खासा बिजनस चल रहा था लेकिन लोगडाउं में उनका काम बंद हो गया आंदनी थप हो गई लेकिन उन्होंने गायों से लगाब था इसलिए अपने दोस्तों की सलापर एक डेरी फार्मिंग का काम शुरू किया डेरी फार्मिंग का काम शुरू करने के लिए पहले जेतन ने रिसर्च की गायों के संबन में जानकाली जुटाई इसके बाद काम करना शुरू किया चेतन ने गाउं आकर एक गाउं शाला खोली उसमें ग्री नजल की कुछ गायों को रखा और पिर गाय का दूद निकाल कर आसपास के इलागों में बेचना शुरू किया चेतन कहते हैं कि शेहरों में आजकर शुद दूद मिलना आसान नहीं है हर जगे मिलावट की शिकात रहती है जब लोगों को हमारे काम के बारे में पता चला तो हमें उनकी दरफ से ओर्डर मिलने लगी हम लोग हर दिन सुबा शाम घ्राकों तक दूद पहुंचाने लगी फिलहार चेतन एमदाबाज शहर में दूद की डिलेवरी कर रही है वें हर महीने करीब 30,000 लीटर दूद की मार्केटिंग कर रही है इससे उन्हें अच्छी खासी कमाई हो रही है अभी उनके पास गिर्ण नसल की 25 गाएं है चेतन बताते हैं कि हमें जब घ्राक से भड़िया रिस्पोंस मिला तो हमने अपना दाइरा बढ़ना शुरू कर दिया हमने गाए के दूद के साथ ही औरगेनिक घी बनाने का काम भी शुरू कर दिया गिर्ण नसल की गायों का दूद सबसे अच्छा माना जाता है हमदाबाद में इन गायों का दूद सो रुपे प्रती लीटर बिकता है वहीं इनके दूद से बने देशी घी की कीमत प्रती किलो 2400 रुपे के आसपास है हम लोगों तक बिलकुल शुद घी और दूद घी पहुंचाते हैं चेतन दूद के साथ साथ हर बहीं ने 30 लीटर और गैनिक घी की भी डिलीवरी कर रही है चेतन गायों की हैल्थ और उनकी सुरक्षा का भी खास ध्यान रखते हैं वह कहते हैं कि हम अपने परिवार के सदसे की तरह उनका ख्याल रखते हैं उनके खान पान से लेकर उनके स्वास तक का फूरा ठान रखते हैं इतना ही नहीं हमने गायों को मच्छरों और कीरों मकॉड़ों से बचाने के लिए पूरी गायशाला में मच्छर वाली जाली भी लगवा रखी है जिससे की गाय चैन से अराम कर सके हमने गायों के लिए ओटोमेटिक पाने की टंकी भी लगा रखी है जो खाली होने पर अपने आप धर भी जाती है लॉक्डाउन में इंटियर डिजाइनिंग का काम था पुआ तो चेतर ने हार नहीं मानी और डेरी पार्मिंग का बिसने शुरू कर दिया और आज लाखों रुपे की कमाई कर रही है हमें कभी भी मुसीबतों से भागना नहीं चाहिए बेलकि उनकी चुनोदिय समझ कर सामना करना चाहिए जैसा की जेतर ने अपने जीवन में किया और आपता को अफसर में बतर दिया उमीद है आपको आज़ी कहानी पसंद आई होजी फिल्हाल मुझे दीजी इसादत धन्यवाद